दिवाली को लेकर बाजार पूरी तरह से सज गए हैं और इस पर वो को लेकर लोग जम कर खरीदारी भी कर रहे हैं दिवाली में किसी भी तरह की आगजनी की घटना से निपटने के लिए अगनिशमन विभाग शिमला ने भी पूरी तयारियां कर दी हैं और दो शिफ्टों में फायर ब्रिगेड के जवानों की ड्यूटी लगा दी है फायर डिवीजन आफिसर संजीव कुमार ने बताया कि दिवाली के मौके पर अकसर आगजनी की घटनाएं पेश आती हैं जिससे निपटने के लिए फायर ब्रिगेड इस बार काफी अलर्ट मोड पर है अगनी शमन विभाग से जुड़े अधिकारियों और करमचारियों की छुट्टियां रद कर दी गई हैं ताकि जरूरत पढ़ने पर करमचारियों को मौके पर भेजाज जा सके प्रदेश के सभी प्रदेश बास्टियों को दिवाली की धेर सारे शुबकान आएं और बदाए हो और जहां तक ये और इसको आपने की बुरा पिर्भंद किया है तो हमने शेवला सहर में जो शिक्टे में तीन शिप्टे हो ती है उसका इस बार अवह दिवाली को अंधिशन को मैनपाबर ज्याद journals हुडा में इसको डिवाड है और जो प्रश्वां टेंटर है यह वालुगंग यह पांच पांच अन्रें और इसके साथ हमारे पास एक क्यूक रिस्वांस बिखर जो ध्लिया है जो वाई लेन वहां के लिए आग जनी से निपणने केलिए वह एक कंप्रेस्ट सेयर फॉर्म सेस्ट्म में एक स्टेज में जो आग कोकाबू करने के लिए काफी एफेक्टिविए उसका भी हमने बन्लू बन्लू सोरी एक महारोड और एक चोड़ सीम्ला में अबिलेबन क्या एक संदेश रहेगा क्योंकि दिवाली पर देखा गया है कि कुछ लोग वाइलेशन भी करते हैं और हलांकि इस बार आठ से दस बज तक की टाइमिंग दी गी है क्या एक संदेश भी रहेगा पीद रहेगी लोगों से कि इस तरह की गटना ना हो क्या आप मेजर्स वह हो क रां ये तो हमारे सबी से अग्राय रहेगा प्रदीस बार्शियों से कि भीधियों ये जो पठाखे बच्चों की पौंच से डू रकें यो अतिस्वाजी गया राइए उनको दू रखें जैसे को इसको प्रताखे बगार आतिसेवाजी बगार जो चलाते हैं तो बच्चों को मलब कि किसी पेरेंट्स या को बड़े लोगों की अवसेंस में चलाएं उनके परजांस में चलाएं और जो पता का स्टॉल है उनको भी हमने अग्रह किया भी उनने एक दू जगा बिजट किया है तो उसे अग्रह किया कि जैसे सेंड की बोरी और बकट जो पानी की भर के अ हिमाचल प्लस न्यूज के लिए शिमला से पुषपेंदर चौदरी के रिपोर्ट